नमस्कार दोस्तों, आपके अपने YouTube channel BRD science में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि थंबनेल में आप देख चुके हैं, आज हम डिस्कस करेंगे एक अति महत्वपूर्ण वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक आनुवंशिकी यानी कि Genetics, जिसके पिछली भर्ती परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्न हैं और इनके अलावा जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उनको इस सेशन में इस वीडियो के माध्यम से आपके सामने लेकर आया हूं। दोस्तों, यदि आप BRD SCIENCE पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना, क्योंकि BRD SCIENCE पर साइंस और जीके से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी, टॉपिक वाइज प्रश्नोत्तरी, ट्रिक्स लाता रहता हूं। तो दोस्तों सब्सक्राइब जरूर कर लेना और अपने दोस्तों के साथ भी इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। ओके दोस्तों, करते हैं आज का सेशन स्टार्ट। आनुवंशिकी से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न क्या है, आनुवांशिकता के जनक कौन है? H de Vries, Leeuwenhoek, Gregor John Mendel या कार्ल कोरेंस। तो दोस्तों ह्यूगो डी व्रीज तो है उत्परिवर्तन के, और ल्यूवेनहॉक ने सबसे पहले जीवित कोशिका की खोज की थी, और ग्रेगर जॉन मेंडल को आनुवांशिकता का जनक कहा जाता है। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ग्रेगर जॉन मेंडल आनुवांशिकता के जनक। ओके दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। आनुवांशिक शब्द का प्रयोग सबसे पहले किसने किया था? मेंडल ने, मॉर्गन ने, बेटसन ने या डार्विन ने? दोस्तों मेंडल को आनुवांशिकता का जनक कहा जाता है, जबकि डार्विन को प्राकृतिक वर्णवाद का जनक कहा जाता है। प्राकृतिक वर्णवाद किसने दिया? डार्विन ने। और बेटसन ने आनुवांशिक शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बेटसन ने। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। मेंडल द्वारा अपने प्रयोग में परागण की कौन सी विधि अपनाई गई थी? कृत्रिम, परपरागण, प्राकृतिक या ए और बी दोनों। तो दोस्तों मेंडल द्वारा अपने प्रयोग में परागण की कृत्रिम और परपरागण दोनों विधियों को अपनाया गया था, कृत्रिम और परपरागण। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ए और बी दोनों। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अपूर्ण प्रभाविता की अपूर्ण प्रभाविता की खोज किसने की थी? मेंडल ने, कोरेंस ने, कार्ल लॉरेंस ने या ह्यूगो डी व्रीज ने? तो दोस्तों अपूर्ण प्रभाविता की खोज की थी कार्ल कोरेंस ने। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। कंफ्यूज नहीं होना, कार्ल कोरेंस होगा न कि कार्ल लॉरेंस। ओके दोस्तों, देखते हैं नेक्स्ट। यदि किसी विशिष्ट का जीनोटाइप एक बिंदु पर केवल एक प्रकार का जीन रखता है तो वह कहलाता है समयुग्मजी, विषम युग्मजी, एक युग्मकी या समान युग्मकी। तो दोस्तों यदि किसी विशिष्ट का जीनोटाइप एक बिंदु पर केवल एक प्रकार का जीन रखता है तो उसे कहा जाता है समयुग्मजी। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। एक मेंडेलियन संकरण में एफ टू पी डी के दोनों जीनी प्रारूप और लक्षण प्रारूप अनुपात एक अनुपात दो अनुपात एक समान है, यह कौन सी स्थिति को दर्शाता है? सहप्रभाविता, द्विसंकर संकरण, पूर्ण प्रभाविता के साथ एक संकर संकरण और अपूर्ण प्रभाविता के साथ एक संकर संकरण। तो दोस्तों यह दर्शाता है अपूर्ण प्रभाविता के साथ एक संकर संकरण को दर्शाता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा।
अपूर्ण प्रभाविता का एफ टू पी डी में अनुपात क्या होगा? अपूर्ण प्रभाविता के एफ टू पी डी के अनुपात की बात करें तो दोस्तों तीन अनुपात एक, एक अनुपात दो अनुपात एक या तीन अनुपात सॉरी नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात एक या फिर पंद्रह अनुपात एक। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, एक अनुपात दो अनुपात एक। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, मेंडल के नियमों का अपवाद है जंगली मटर, ड्रोसोफिला, मिराबिलिस जलापा या गेहूं। तो दोस्तों मेंडल के नियमों का अपवाद है मिराबिलिस जलापा, ध्यान रखना, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। कौन मेंडलवाद के पुनः खोजकर्ता नहीं है? Hugo de Vries, Carl Lorenz sorry Carl Correns, T H Morgan या शेरमांक। तो दोस्तों टी एच मॉर्गन मेंडल के पुनः मेंडलवाद के पुनः खोजकर्ता नहीं है, जबकि ह्यूगो डिवरीज, कार्ल कोरेंस और शेरमांक इन तीनों ने मेंडल की मृत्यु के बाद इनके सिद्धांतों को आगे बढ़ाया था, पुनः खोज की थी। तो टी एच मॉर्गन इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, युग्मनजों के बनते समय जीन के जोड़े में से केवल एक युग्मक प्रवेश करता है, यह किस नियम की ओर इंगित करता है? दोस्तों परिभाषा एक नियम की और आपको बताना है कौन सा नियम है कि युग्मनजों के बनते समय जीन के जोड़े में से केवल एक युग्मक प्रवेश करता है, यानी कि पृथक रूप में। तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, यानी कि पृथक्करण का नियम। ध्यान रखना दोस्तों, सारे प्रश्न अति महत्वपूर्ण है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, पिछली भर्ती परीक्षा में कहीं ना कहीं पूछे गए हैं और इंपॉर्टेंट है दोस्तों। और भी बायोलॉजी से रिलेटेड, साइंस से रिलेटेड महत्वपूर्ण प्रश्नों की श्रृंखला आपको देखनी है तो BRD SCIENCE पर विजिट करना, वहां पर मैंने महत्वपूर्ण प्रश्न करवा रखे हैं, ट्रिक्स भी करवा रखी है, तो जरूर वहां से विजिट करना और देखना और अपने दोस्तों के साथ भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, एफ वन संतति का अप्रभावी जनक से संकरण कहलाता है, परीक्षा संकरण, प्रतीप संकरण, बैकवर्ड टेस्ट क्रॉस या सह प्रभाविता क्रॉस। एफ वन संतति का अप्रभावी जनक से संकरण कहलाता है। तो दोस्तों एफ वन संतति का अप्रभावित जनक से संकरण होता है तो उसे कहा जाता है परीक्षार्थ संकरण। क्या कहा जाता है? परीक्षार्थ संकरण, ध्यान रखना दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट, यदि एफ टू पी डी में जीनोटाइप और फिनोटाइप का अनुपात समान हो तो इसका कारण है अपूर्ण प्रभाविता, जीन का विसंयोजन, स्वतंत्र अपव्ययन या युग्मकों का पृथक्करण। दोस्तों यदि एफ टू पी डी में जीनोटाइप और फिनोटाइप का अनुपात समान होता है तो ये कारण है अपूर्ण प्रभाविता का। किसका है दोस्तों? अपूर्ण प्रभाविता का, ध्यान रखना। देखते हैं नेक्स्ट, यदि लाल पुष्प वाले पौधे को सफेद पुष्प वाले पौधे से क्रॉस करवाने पर एफ वन संतति में पौधे में गुलाबी पुष्प बनते हैं तो यह उदाहरण है अपूर्ण प्रभाविता का, स्वतंत्र अपव्ययन का या अप्रभाविता का या संलग्नता का। तो दोस्तों ये उदाहरण है अपूर्ण प्रभाविता का।
प्रभाविता के नियम का अपवाद। अपूर्ण प्रभाविता के एग्जाम्पल की बात करें दोस्तों, मिराबिलिस जलापा, फोर ए क्लॉक प्लांट। ओके दोस्तों, ध्यान रखना। देखते हैं नेक्स्ट, एक संकर क्रॉस का एफ टू पीडी में समजीनी अनुपात क्या होता है? एक संकर क्रॉस का एफ टू पीडी में समजीनी अनुपात होता है दोस्तों एक अनुपात एक, तीन अनुपात एक, दो अनुपात दो या एक अनुपात दो अनुपात एक। तो दोस्तों ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, एक अनुपात दो अनुपात एक। देखते हैं नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा परीक्षार्थ संकरण है? दोस्तों ऑप्शन ए ही इसका राइट आंसर है, जिसमें लंबाई से संबंधित क्रॉस करवाया गया है। कैपिटल टी स्मॉल टी का cross small T small T, यानी कि स्मॉल टी स्मॉल टी हो जाएगा अप्रभावी, ये कैपिटल टी स्मॉल टी हो जाएगा प्रभावी। इनका क्रॉस किया जाता है परीक्षार्थ संकरण में। देखते हैं नेक्स्ट, टेस्ट संकरण है यानी कि परीक्षार्थ संकरण क्या है? तो दोस्तों अप्रभावी एफ वन पौधे का प्रभावी एफ टू पौधे के साथ संकरण, नहीं दोस्तों। अप्रभावी एफ टू पौधे का प्रभावी एफ थ्री पौधे के साथ संकरण, नहीं दोस्तों। प्रभावी एफ वन पौधे का अप्रभावी जनक पौधों के साथ संकरण, ये सही है दोस्तों। टेस्ट संकरण क्या होता है? प्रभावी एफ वन पौधे का अप्रभावी जनक के साथ, जनक पौधों के साथ संकरण क्या कहलाता है? टेस्ट संकरण कहलाता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। टेस्ट संकरण क्या होता है? प्रभावी एफ वन पौधे का अप्रभावी जनक पौधों के साथ संकरण। ओके दोस्तों, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अपूर्ण प्रभाविता पूर्ण प्रभाविता से किस आधार पर भिन्न है? फिनोटाइप अनुपात में, जीनोटाइप अनुपात में, ए और बी दोनों या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों अपूर्ण प्रभाविता पूर्ण प्रभाविता से जीनोटाइप और फिनोटाइप दोनों में ही भिन्न होती है, दोनों इसका राइट आंसर होगा। कौन से मेंडेलियन विचार को संकरण के द्वारा वर्गीकृत किया गया है जिसमें एफ वन पीढ़ी दोनों जनकों को दर्शाती है? अपूर्ण प्रभाविता, प्रभाविता का नियम, एकल जीन की आनुवंशिकता, सहप्रभाविता। दोस्तों कौन से मेंडेलियन विचार को संकरण के द्वारा वर्गीकृत किया गया जिसमें एफ वन पीढ़ी दोनों जनकों को दर्शाती है? तो उसका राइट आंसर होगा सहप्रभाविता। क्या होगा? सहप्रभाविता। ध्यान रखना दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। मेंडेलियन गुणों के पुनर्योजन का कारण है। पुनर्योजन का कारण क्या होता है? उत्परिवर्तन, जीन की संलग्नता, प्रभाविता या स्वतंत्र अपव्ययन। उत्परिवर्तन, जीन की संलग्नता, क्या होगा इसका राइट आंसर है दोस्तों? मेंडेलियन गुणों के पुनर्योजन का कारण होता है स्वतंत्र अपव्ययन। ध्यान रखना, क्या होता है? स्वतंत्र अपव्ययन। किसने आनुवांशिकता के गुणसूत्रीय सिद्धांत को प्रस्तावित किया था? सट्टन और मेंडल, बोवेरी और मॉर्गन, मॉर्गन और मेंडल या सटन और बोवेरी। तो दोस्तों आपको पता ही है गुणसूत्रीय सिद्धांत का प्रस्तावित किया था गुणसूत्रीय सिद्धांत को सटन और बोवेरी ने। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। सटन और बोवेरी ने गुणसूत्रीय सिद्धांत दिया था। जीन और गुणसूत्र मेंडेलियन कारक चाहे प्रभावी हो या अप्रभावी, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में स्थानांतरित होते हो जाते हैं, स्थानांतरित होते जाते हैं। किस रूप में? परिवर्तित रूप में, अपरिवर्तित रूप में, पृथक रूप में या विघटित रूप में। दोस्तों क्वेश्चन फिर से देखिए, जीन और गुणसूत्र चाहे प्रभावी हो या अप्रभावी, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में किस रूप में स्थानांतरित होते हैं? तो दोस्तों अपरिवर्तित रूप में स्थानांतरित होते हैं। ओके, देखते हैं नेक्स्ट। पाइसम सेटाइवम तथा लेथाइरस ओथोरेडस, सॉरी दोस्तों लेथाइरस ओडोरेटस पौधों के संकरण को कहते हैं। अंतर्वंशीय संकरण, अंतर्जातीय संकरण, अंतरावंशीय संकरण या अंतरकुलीय संकरण। दोस्तों पाइसम सेटाइवम तथा लेथाइरस ओडोरेटस पौधों का संकरण होता है अंतर्वंशीय संकरण। क्या होता है? अंतर्वंशीय संकरण होता है। ध्यान रखना, सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है दोस्तों। एक संकर क्रॉस की एफ टू पीढ़ी से प्राप्त समजीनीय तथा समलक्षणीय अनुपात क्रमशः होंगे। एक संकर क्रॉस की बात कर रहे हैं दोस्तों, तो क्या होगा? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। समजीनीय अनुपात की बात करें तो एक अनुपात दो अनुपात एक होगा और समलक्षणीय अनुपात की बात करें तो तीन अनुपात एक होगा। किसमें? एक संकर क्रॉस में। ध्यान रखना दोस्तों, ये सारे क्वेश्चन कहीं ना कहीं पूछे गए दोस्तों, वही आपके सामने लेकर आया हूं मैं। जब एक ही पौधे के एक फूल का परागण उसी पौधे के एक अन्य फूल के वर्तिकाग्र पर पहुंचता है, तब इस प्रकार के परागण को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों जीनोगेमी, माइटोगेमी, एलोगेमी या ऑटोगेमी। क्या कहा जाता है दोस्तों? जब एक ही पौधे के एक फूल का परागण उसी पौधे के एक अन्य फूल के वर्तिकाग्र पर पहुंचता है, तब इस प्रकार के परागण को क्या कहते हैं? इस प्रकार के परागण को कहते हैं दोस्तों जीनोगेमी। क्या कहा जाता है? जीनोगेमी कहा जाता है। एफ वन पौधे का अपने प्रभावी जनक के साथ संकरण क्या कहलाता है? प्रतीप संकरण, परीक्षार्थ संकरण, बैकवर्ड परीक्षण संकरण और सह प्रभाविता संकरण। दोस्तों एफ वन पौधे का अपने प्रभावी जनक के साथ संकरण कहलाता है प्रतीप संकरण, और अप्रभावी जनक के साथ संकरण होता है तो उसे कहा जाता है परीक्षार्थ संकरण। दोनों की परिभाषा ध्यान रखना। एफ वन पौधे का अपने प्रभावी जनक के साथ प्रतीप संकरण, एफ वन पौधे का अपने अप्रभावी जनक के साथ संकरण होता है तो उसे परीक्षार्थ संकरण कहा जाता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। प्रतीप संकरण में क्या होता है? एफ वन पौधे का अपने प्रभावी जनक से संकरण होता है। मटर के पौधे की लघु बीजाणु मातृ कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? सात, आठ, चौदह या सोलह। तो दोस्तों मटर के पौधे की लघु बीजाणु मातृ कोशिका में गुणसूत्रों की संख्या होती है चौदह। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। फोर ए क्लॉक प्रसिद्ध है अपूर्ण प्रभाविता के कारण, गुणसूत्रीय प्रभाविता के कारण, संलग्नता के कारण या अप्रभावी युग्मकों के पृथक्करण के कारण। तो दोस्तों फोर ए क्लॉक प्लांट प्रसिद्ध है अपूर्ण प्रभाविता के कारण। ध्यान रखना दोस्तों। बहुविकल्पिता की खोज किसने की थी? ग्रेगनबार्ग ने, जोहानसन ने, कार्ल लैंडस्टीनर ने या ह्यूगो डिवरीज ने? तो दोस्तों बहुविकल्पिता की खोज की थी कार्ल लैंडस्टीनर ने। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, रुधिर वर्ग से संबंधित है डाउन सिंड्रोम, वर्णांधता कारक, आर एच कारक या रंजक हीनता कारक? दोस्तों रुधिर वर्ग से संबंधित है आर एच कारक, आर एच फैक्टर ब्लड ग्रुप से संबंधित है। विपुंसन का अर्थ क्या होता है? दलपुंज को काट देना, वृत्तिकाग्र को काट देना, सॉरी दोस्तों वृत्तिका को काट देना, पराकोश को काट देना, वृत्तिकाग्र को काट देना। तो दोस्तों विपुंसन का अर्थ होता है पराकोश को काट देना। क्या होता है? पराकोश को काट देना विपुंसन का अर्थ होता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम सिद्ध होता है द्विसंकर क्रॉस से, एक संकर क्रॉस से, प्रतीप संकरण से या परीक्षार्थ संकरण से। तो दोस्तों स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम सिद्ध होता है द्विसंकर क्रॉस से। किससे होता है? द्विसंकर क्रॉस से होता है दोस्तों। मिराबिलिस जलापा मेंढक के, सॉरी दोस्तों, सॉरी दोस्तों, मिराबिलिस जलापा मेंडल के किस नियम का अपवाद है? प्रभाविता का नियम, पृथक्करण का नियम, स्वतंत्र अपव्यूहन का नियम या अपूर्ण प्रभाविता का नियम। दोस्तों मिराबिलिस जलापा मेंडल के अपूर्ण प्रभाविता के नियम का उदाहरण है, अपवाद है। किसका? अपूर्ण प्रभाविता। लिंग निर्धारण की अगुणित द्विगुणन क्रियाविधि किसमें पाई जाती है? मधुमक्खी में, फ्लाइस में, चींटियों में या इन सभी में? दोस्तों लिंग निर्धारण की अगुणित द्विगुणित क्रियाविधि पाई जाती है इन सभी में। ओके दोस्तों ध्यान रखना, इन सभी में अगुणित द्विगुणन क्रियाविधि पाई जाती है लिंग निर्धारण की। मानव में कितने जोड़ी ऑटोसोम्स पाए जाते हैं? इक्कीस जोड़ी, बाईस जोड़ी, तेईस जोड़ी या चौबीस जोड़ी? दोस्तों मानव में बाईस जोड़ी ऑटोसोम्स पाए जाते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। लिंग निर्धारण हेतु जीन संतुलन सिद्धांत किसने दिया था? ह्यूगो डी व्रीज ने, मॉर्गन ने, ग्रेगर बार ने या जॉनसन ने? दोस्तों लिंग निर्धारण हेतु जीन संतुलन सिद्धांत दिया था व्रीज ने, यानी ह्यूगो डी व्रीज ने दिया था जीन संतुलन सिद्धांत, Hugo de Vries. Option A इसका राइट आंसर होगा। मनुष्य की मादा में बार बॉडी बनती है मातृक अक्ष गुणसूत्र के निष्क्रियकरण से, पैतृक अक्ष गुणसूत्र के निष्क्रियकरण से या दोनों अक्ष गुणसूत्रों के निष्क्रियकरण से, या तो पैतृक अक्ष गुणसूत्र अथवा मातृक गुणसूत्र के निष्क्रियकरण से। तो दोस्तों मनुष्य की मादा में बार बॉडी बनती है या तो पैतृक अक्ष गुणसूत्र पर अथवा मातृक अक्ष गुणसूत्र के निष्क्रियकरण से। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। ध्यान रखना दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट, बार काय पाई जाती है पुरुष की दैहिक कोशिका में, स्त्री की दैहिक कोशिका में, शुक्राणु व अंडाणु में या लैंगिक गुणसूत्र के सिरे पर। बार काय किसमें पाई जाती है दोस्तों? स्त्री की दैहिक कोशिका में बार काय पाई जाती है, बार बॉडी। देखते हैं नेक्स्ट, निम्नलिखित में से गलत जोड़े का चुनाव कीजिए। नर पक्षी समयुग्मकी, मादा पक्षी विषम युग्मकी और नर ड्रोसोफिला विषम युग्मकी, इनमें से कोई नहीं। दोस्तों उपरोक्त तीनों सुमेलित किए गए हैं, गलत जोड़ा नहीं है तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि नर ड्रोसोफिला विषम युग्मकी प्रकार का होता है और मादा पक्षी विषम युग्मकी होती है, नर पक्षी समयुग्मकी होता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा।
देखते हैं नेक्स्ट, कर्ण पल्लवों पर बालों का उपस्थित होना किसका गुण है? अक्ष सहलग्न गुण, वाई सहलग्न गुण या अक्ष वाई सहलग्न गुण या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों कर्ण पल्लवों पर बालों का उपस्थित होना वाई सहलग्न गुण है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, वाई सहलग्न गुण। देखते हैं नेक्स्ट, विभिन्न जीवों में लिंग निर्धारण के संबंध में गलत जोड़े को चुनिए। टिड्डे में अक्ष ओ प्रकार का लिंग निर्धारण होता है, पक्षी में जेड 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 डब्ल्यू प्रकार का होता है, ड्रोसोफिला में अक्ष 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 ओ प्रकार का, मनुष्य में अक्ष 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 वाई प्रकार का। नहीं दोस्तों, ड्रोसोफिला में अक्ष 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 वाई प्रकार का लिंग निर्धारण होता है। ऑप्शन सी इसका गलत है, हमें गलत कथन का चुनाव करना था। टिड्डे में अक्ष ओ प्रकार का होता है, पक्षी में जेड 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 डब्ल्यू प्रकार का और मनुष्य में आपको बताइए अक्ष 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 वाई प्रकार का होता है। देखते हैं नेक्स्ट, विषम युग्म की मादा तथा समयुग्म की नर के लिए गुणसूत्रीय संकेत या चिन्ह क्या होंगे? Z W Z Z, Z W विषम युग्म की हो गए दोस्तों और जेड जेड समयुग्म की नर के लिए हो गए, और जेड ओ जेड जेड ये भी विषम युग्म की और समयुग्म की प्रकार के हैं। अक्ष अक्ष समयुग्म की हो गए दोस्तों, लेकिन हमें विषम युग्म की मादा का पूछा है, तो ए और बी इसके राइट आंसर होंगे, ऑप्शन सी गलत है। ओके दोस्तों, देखते हैं नेक्स्ट, मनुष्य में लिंग निर्धारण के लिए गलत कथन पहचानिए। मनुष्य में स्वजात गुणसूत्र के तेईस जोड़े होते हैं, मादा केवल एक प्रकार का अंड उत्पन्न करती है, शिशु के लिंग निर्धारण शुक्राणु की आनुवंशिक बनावट से होता है, नर में दो प्रकार के युग्मक उत्पन्न होते हैं। दोस्तों इसका पहला ऑप्शन ही गलत है, लिंग निर्धारण के लिए गलत कथन चुनना है हमें। मनुष्य में स्वजात गुणसूत्रों के जोड़े तेईस नहीं बाईस जोड़े होते हैं, एक लिंग निर्धारण वाला होता है, तो ऑप्शन लिंग गुणसूत्र बोला जाता है, लिंग गुणसूत्र की जोड़ी होती है एक, बाकी बाईस जोड़े होते हैं, इनमें तेईस नहीं होते। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म गलत रूप में सुमेलित किया गया है? अक्ष ओ प्रकार लिंग निर्धारण टिड्डा में, एबीओ रक्त समूहन सह प्रभाविता, मटर में मंड संश्लेषण, बहुविकल्पी, टी एच मॉर्गन संलग्नता। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा गलत रूप में दिया गया है, वो है मटर में मंड संश्लेषण, बहुविकल्पिता का उदाहरण नहीं है। टी एच मॉर्गन ने संलग्नता के बारे में बताया था, एबीओ रक्त समूहन सह प्रभाविता का उदाहरण है, अक्ष ओ प्रकार का लिंग निर्धारण टीडे में होता है, ये उपरोक्त तीनों सही है, जबकि ऑप्शन सी इसका गलत है। निम्नलिखित में से कौन सी अवधि मेंडल के संकरण प्रयोगों की थी? 1840 से 1850, 1856 से अठारह ये भी क्वेश्चन पूछा गया है दोस्तों। अठारह सौ सत्तावन से अठारह सौ उनहत्तर, अठारह सौ सत्तर से अठारह सौ सतहत्तर। तो दोस्तों ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। मेंडल ने संकरणों का प्रयोग किया था केवल सात वर्षों में, अठारह सौ छप्पन से लेकर अठारह सौ तिरसठ तक। उस क्रियाविधि को क्या कहा जाता है जिसके कारण एक जीन एक संलग्नता समूह से दूसरे संलग्नता समूह को चला जाता है? स्थानांतरण, जीन विनिमय, प्रतिलोमन या द्विगुणन।
स्थानांतरण होता है दोस्तों। क्या होता है? स्थानांतरण। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। संलग्नता की खोज किसने की थी? जोहानसन ने, बेटसन और पुनेट ने, बिडल और टोटम ने और कार्ल लैंडस्टीनर ने। दोस्तों संलग्नता की खोज की थी बेटसन और पुनेट ने। किसने दोस्तों? बेटसन और पुनेट ने संलग्नता की खोज की थी। ऑप्शन ए इसका, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। देखते हैं नेक्स्ट। संलग्नता की क्षमता बढ़ती है जीन विनिमय के कारण, सूत्र युग्मन के कारण, सिनेप्सिस के कारण या समयुग्मकता के कारण। संलग्नता की क्षमता बढ़ती है सूत्र युग्मन के कारण। किसके कारण बढ़ती है दोस्तों? सूत्र युग्मन के कारण। लिंग संलग्नता की खोज किसमें की गई थी? मटर में, टिड्डे में, मिराबिली जलापा में या ड्रोसोफिला में? दोस्तों लिंग संलग्नता की खोज की गई थी ड्रोसोफिला में। किसमें? ड्रोसोफिला में की गई थी, ध्यान रखना। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। जीन विनिमय शब्द सर्वप्रथम किसके द्वारा दिया गया था? मॉर्गन और थेलस ने, जोहानसन ने, ग्रेगर बार ने, ह्यूगो डीवरीज ने। दोस्तों जीन विनिमय शब्द की बात करें तो मॉर्गन और थेलस ने दिया था। किसने दिया था? मॉर्गन और थेलस ने जीन विनिमय शब्द दिया था। वर्ण अंधता का अन्य नाम क्या है? लाल हरा अंधापन, प्रोटीन दोष, डाल्टोनिज्म या उपरोक्त सभी। दोस्तों वर्णांधता या वर्ण अंधता का अन्य नाम ये तीनों होंगे, डाल्टोनिज्म, प्रोटीन दोष, लाल हरा अंधापन। ध्यान रखना दोस्तों, पूछा गया है परीक्षा में। लिंग सहलग्न वंशानुगति का खोज करता है। लिंग सहलग्न वंशानुगति का खोज करता कौन है दोस्तों? लैंडस्टीनर, मेंडल, मॉर्गन या मैकलेंग। दोस्तों ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, मॉर्गन लिंग सहलग्न वंशागति का खोज करता है। संलग्न जीन पृथक होती है जीन विनिमय द्वारा, युग्मक द्वारा, उत्परिवर्तन द्वारा या संकरण द्वारा। जी संलग्न जीन पृथक होती है किसके द्वारा पृथक होती है दोस्तों? जीन विनिमय के द्वारा। किसके द्वारा? जीन विनिमय के द्वारा संलग्न जीन पृथक होती है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। लिंग लिंग सहलग्न वंशागति का उदाहरण है बेरी बेरी, रतौंधी, हीमोफीलिया या एड्स। दोस्तों लिंग सहलग्न वंशागति का उदाहरण है हीमोफीलिया। अक्सर सहलग्न अप्रभावी जीन द्वारा होता है हीमोफीलिया। और रतौंधी किसकी कमी से होता है? बेरी बेरी किसकी कमी से होता है? और एड्स एचआईवी वायरस की वजह से होता है। रतौंधी विटामिन ए की कमी से होता है, बेरी बेरी विटामिन बी वन की कमी से होता है। दोस्तों मैंने सारी कंप्लीट डिजीज के ऊपर क्वेश्चन करवा रखे हैं, आप चैनल पर विजिट करना और जरूर देखना। और विटामिन से संबंधित भी मैंने सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवा रखे हैं, तो आप जरूर चैनल पर विजिट करना और वहाँ से देखना, अपने दोस्तों के साथ भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। ओके दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हीमोफीलिया ए रोग में अनुपस्थित होता है vitamin A, lipase enzyme, plasma thromboplastin या एंटी हीमोफीलिक ग्लोब्यूलिन।
हीमोफीलिया ए रोग में अनुपस्थित होता है दोस्तों anti haemophilic globulin. Option D इसका राइट आंसर होगा, एंटी हीमोफीलिक ग्लोबुलिन। रंग अंधता रोग होता है महिलाओं में अप्रभावी जीन द्वारा, महिलाओं में प्रभावी जीन द्वारा या पुरुष में अप्रभावी जीन द्वारा। तो दोस्तों पुरुष में प्रभावी जीन द्वारा रंग अंधता रोग होता है, पुरुष में अप्रभावी जीन के द्वारा। याद रखना दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पुरुष में अप्रभावी जीन के द्वारा रंग अंधता या रंगांधता रोग हो जाता है। निम्नलिखित में से मटर के कौन से लक्षण पर मेंडल द्वारा अपने प्रयोग में विचार नहीं किया गया था? तना लंबा या बोना, त्वचा रोम ग्रंथिल या ग्रंथिल रहित, बीज हरा या पीला, फली फूली हुई या संकुचित। दोस्तों त्वचा रोम ग्रंथिल या ग्रंथिल रहित, इसका लक्षण का मेंडल ने प्रयोग नहीं किया था, बाकी तीनों का किया था। टोटल मिलाकर सात लक्षणों पर मेंडल द्वारा प्रयोग किए गए थे। मटर के पौधों पर अपने आदर्श प्रयोग में मेंडल ने किसका उपयोग नहीं किया? फली की लंबाई का, बीज का आकार, पुष्प की स्थिति, बीज का रंग। दोस्तों मटर के पौधों पर अपने आदर्श प्रयोग में मेंडल ने किसका उपयोग नहीं किया था? फली की लंबाई का नहीं किया था दोस्तों। किसका नहीं किया था? फली की लंबाई का। बीज के आकार का किया था, पुष्प की स्थिति का किया था, बीज के रंग का किया था, जबकि फली की लंबाई का उन्होंने प्रयोग नहीं किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संलग्नता लिंकेज शब्द किसने प्रयोग किया था? Boveri, Mendel, T H Morgan. संलग्नता यानी लिंकेज शब्द किसके द्वारा प्रयोग किया गया था दोस्तों? टी एच मॉर्गन के द्वारा। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। देखते हैं नेक्स्ट, इसके के फल का रंग किसका उदाहरण है? अप्रभावी प्रबलता का, प्रभावी प्रबलता का या पूरक जीन का या निरोधी जीन का। इसके वे इसके फल का रंग होता है दोस्तों प्रभावी प्रबलता का। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना ये एग्जांपल प्रभावी प्रबलता का, इसके वे इसके फल का रंग प्रभावी प्रबलता का उदाहरण है। एक परिवर्तनशील गर्भ में उल्ब वेदन द्वारा निम्नलिखित में से किसकी पहचान नहीं की जा सकती है? क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम, गर्भ का लिंग, डाउन सिंड्रोम या पीलिया। दोस्तों आपको सबको पता है एक परिवर्तनशील गर्भ में उल्ब वेदन विधि के द्वारा, एमनियोटेंसिस विधि के द्वारा पीलिया का नहीं किया जाता, बाकी उपरोक्त तीनों का किया जा सकता है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हीमोफीलिया के बारे में गलत कथन कौन सा है? यह एक लिंग संलग्न रोग है, बिल्कुल सत्य है दोस्तों। यह एक अप्रभावी रोग है, ये भी सत्य है। यह एक अप्रभावी रोग नहीं है, ये ऑप्शन सी इसका गलत आंसर है दोस्तों। हीमोफीलिया के संबंध में गलत कथन है। रुधिर स्कंदन में निहित केवल एक प्रोटीन प्रभावित होती है, ये भी सही है।
हीमोफीलिया के संबंध में यह गलत कथन है कौन सा, कि यह प्रभावी रोग है। प्रभावी नहीं दोस्तों, यह अप्रभावी रोग है अक्ष संलग्न जीन के द्वारा। जब कभी दो असंबंधित वेष्टियों अथवा वंशक्रमों के बीच संकरण करवाया जाता है तब एफ वन संकर कारक कार्य उसके दोनों जनकों से श्रेष्ठतर होता है। इस परिघटना को क्या कहा जाता है? संकर ओज, रूपांतरण, संबंधन या कायांतरण। तो दोस्तों इस घटना को कहा जाता है संकर ओज। वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ये परिभाषा ध्यान रखना, एग्जाम इस रूप में पूछा जा सकता है। संकर ओज होगा इस परिघटना का नाम। निम्नलिखित में से कौन सी एक युग्मनजी कोशिका की अवस्था सामान्य मादा बच्चे के जन्म के लिए होती है? एक अक्ष और एक वाई गुणसूत्र नहीं दोस्तों, ये नर बच्चे के लिए यानी कि लड़के के जन्म के लिए होती है। दो अक्ष गुणसूत्र बिल्कुल सही है दोस्तों, मादा बच्चे के जन्म के लिए दो अक्ष गुणसूत्र की अवस्था होती है, दो अक्ष गुणसूत्र। देखते हैं नेक्स्ट, वह संकरण जिसमें किसी जीव जो प्रभावी लक्षण प्रारूप दर्शाता है किसी जीव का जीन प्रारूप जानने हेतु अप्रभावी जनक के साथ संकरण किया जाता है उसे क्या कहते हैं? दोस्तों हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, यदि एफ एन पी डी का अप्रभावी जनक के साथ संकरण होता है तो उसे टेस्ट क्रॉस या परीक्षार्थ संकरण कहा जाता है। ओके दोस्तों, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन असत्य है? गंजापन एक लिंग सीमित ट्रेट यानी विशेषक है। संलग्नता का पाया जाना वंशागति के स्वतंत्र अपव्ययन के नियम का एक अपवाद है। ये कथन बिल्कुल सही है दोस्तों। गैलेक्टोसीमिया उपापचय की एक जन्मजात त्रुटि है। छोटे आकार की समष्टि होने पर समष्टि में यादृच्छिक आनुवंशिक विचलन होता है। यह तीनों सत्य है दोस्तों, जबकि गंजापन एक लिंग सीमित ट्रेट विशेषक है, ये गलत कथन है दोस्तों। बाकी तीनों सत्य हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। मानवों में त्वचा के रंग की वंशागति किसका एक उदाहरण है? सहप्रभाविकता का, गुणसूत्र विपतन का, बिंदु उत्परिवर्तन का या बहुजीनी वंशागति का। मानवों में त्वचा के रंग की वंशागति होती है बहुजीनी वंशागति। ओके दोस्तों, बहुजीनी वंशागति। निम्नलिखित में से कौन सा एक लक्षण बहुजीनीय वंशागति का उदाहरण है? मिराबिलिस जलापा में फूल का रंग, नर मधुमक्खी का उत्पादन, उद्यान मटर में फली की आकृति या मानवों में त्वचा का रंग। दोस्तों बहुजीनी वंशागति का उदाहरण है मानव में त्वचा का रंग, बहुजीनी वंशागति का उदाहरण है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट करना दोस्तों, सारे क्वेश्चन ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों, सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये पूछे गए हैं कहीं ना कहीं, आगे भी पूछे जाने की पूरी संभावना है। केवल वही प्रश्न लेकर आता हूं दोस्तों जो एग्जाम में पूछे गए हैं आपके लिए, पिछले साल हुए पेपरों से भर्ती परीक्षाओं में पूछे गए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वही है आपके लिए इकट्ठा करके वीडियो के माध्यम से लेकर आता हूं। तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। यहाँ पर BRD SCIENCE पर आपको साइंस और जीके से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न और ट्रिक्स मिलेंगी। ओके दोस्तों, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। मानवों में क्राई ड्यूचेट सिंड्रोम किसके कारण पैदा होता है? अक्स अक्स अंडे का सामान्य वायु धारक शुक्राणु द्वारा निषेचन, गुणसूत्र पांच के लघु भुजा के आधे भाग की हानि, क्राई ड्यूचेट सिंड्रोम की बात करें दोस्तों, और गुणसूत्र पांच की दीर्घ भुजा के आधे भाग की हानि या इक्कीसवें गुणसूत्र की त्रिसूत्रता।
तो दोस्तों गुणसूत्र क्राई do चेट सिंड्रोम होता है गुणसूत्र पांच की लघु भुजा के आधे भाग की हानि के द्वारा। ओके दोस्तों, लघु भुजा के आधे भाग की हानि के द्वारा क्राई do चेट सिंड्रोम होता है। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, दात्र कोशिका अरक्तता यानी कि सिकल सेल एनीमिया और हंटिंगटन कोरिया नामक रोग कैसे होते हैं? जीवाणु संबंधी रोग है, जन्मजात विकार है, प्रदूषण जनित विकार है या विषाणु संबंधी रोग है? तो दोस्तों sickle cell anaemia Huntington chorea रोग है जन्मजात विकार। क्या है दोस्तों? जन्मजात विकार है। देखते हैं नेक्स्ट, किसी जीव का लक्षण प्रारूप किसका परिणाम होता है? तो दोस्तों किसी जीव का लक्षण प्रारूप यानी कि फिनोटाइप होता है जीन प्रारूप तथा पर्यावरण की परस्पर क्रिया का। किसका किसका होता है? जीन प्रारूप तथा पर्यावरण की परस्पर क्रिया का परिणाम होता है। ओके दोस्तों देखते हैं, एक पौधे से जिसका जीन प्रारूप capital A capital A capital B small B capital C capital C है, कितने भिन्न प्रकार से युग्मक बनेंगे? दोस्तों जीन प्रारूप की सीधा सिंपल आपको बताता हूं मैं, इस क्वेश्चन का आंसर कैसे निकालते हैं, टू की पावर एन के रूप में निकालते हैं। यहाँ पर एन इज इक्वल टू हो जाएगा जितना हमें जीन प्रारूप दे रखा है, जीन प्रारूप की संख्या। जीन प्रारूप कितने हैं दोस्तों? जीन प्रारूप एक है, तो टू की पावर हम ए कर देंगे। टू की पावर ए का मतलब होता है दो, यानी कि जीन प्रारूप इसमें कितने प्रकार के युग्मक बनेंगे? केवल दो प्रकार के युग्मक। ओके दोस्तों, जीन प्रारूप की संख्या एन इज इक्वल टू आपको लगानी है। ओके दोस्तों, ध्यान रखना कितना एन का मान कितना रखना है, जितने जीन प्रारूप में दे रखे। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। ये सूत्र आप ध्यान रखना दोस्तों, इस तरीके से निकाल सकते हैं। ड्रोसोफिला मेलेनोगेस्टर के संवर्धन के लिए निम्नलिखित में से सर्वाधिक उपयुक्त माध्यम क्या है? गिली ब्रेड, अगार अगार, पक्का केला या गाय का गोबर। दोस्तों ड्रोसोफिला के मेलेनोगेस्टर के संवर्धन के लिए निम्नलिखित में से सर्वाधिक उपयुक्त माध्यम है पक्का केला। क्या है दोस्तों? पका हुआ केला। निम्नलिखित में से कौन सा रोग वंशागत रोग नहीं है? हीमोफीलिया, क्रेटिनिज्म, सिस्टिक फाइब्रोसिस या थैलेसीमिया। दोस्तों थैलेसीमिया, सिस्टिक फाइब्रोसिस, हीमोफीलिया ये वंशागत रोग है, जबकि क्रेटिनिज्म, क्रेटिनिज्म रोग है जो कि क्रेटिनिज्म रोग वंशागत रोग नहीं है, क्योंकि ये थायराइड ग्रंथि के अतिस्रावण के कारण होता है। क्या होता है? क्रेटिनिज्म। ओके दोस्तों, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्रेटिनिज्म वंशानुगत रोग नहीं है, थायराइड ग्रंथि के अतिस्रावण से होता है। एक स्त्री जिसमें गुणसूत्र 21 की तीन प्रतिलिपियां होने के कारण सैंतालीस गुणसूत्र मौजूद है, किस विशिष्ट दशा से युक्त पाई जाएगी? तो दोस्तों डाउन सिंड्रोम स्थिति से युक्त पाई जाएगी, क्योंकि डाउन सिंड्रोम में 21वीं जोड़ी की प्रतिलिपियां बनने के कारण, 21वीं जोड़ी में परिवर्तन के कारण डाउन सिंड्रोम होता है। देखते हैं नेक्स्ट है, मेंडल द्वारा अध्ययन किए गए उद्यान मटर के निम्नलिखित लक्षणों में से कौन सा एक लक्षण अप्रभावी था? अक्षीय पुष्प स्थान, बीज का हरा रंग, फली का हरा रंग, बीज की गोल आकृति। दोस्तों बीज की गोल आकृति प्रभावित था, जबकि बीज का, सॉरी दोस्तों ये गलत है, बीज का हरा रंग अप्रभावी था। बीज का हरा रंग अप्रभावी था दोस्तों, बीज का हरा रंग और बीज का पीला रंग प्रभावी था, जबकि बीज का हरा रंग अप्रभावी था। निम्नलिखित में से कौन सी एक दशा है जो स्वयं में हानिकारक होते हुए भी मच्छर से फैलने वाले एक संक्रामक रोग से रोग से बचाव करती है? निम्नलिखित में से ऐसी कौन सी दशा है दोस्तों जो कि स्वयं भी हानिकारक है और मच्छर से होने वाले संक्रामक रोग से भी हमें बचाती है? कौन सी है दोस्तों? थैलेसीमिया, सिकल सेल एनीमिया, प्रणाशी अरक्तता या ल्यूकेमिया। तो दोस्तों सिकल सेल एनीमिया यानी कि ये सिकल सेल एनीमिया हमें मच्छर से होने वाले संक्रमण से भी बचाती है, लेकिन ये स्वयं भी खुद खुद भी हानिकारक होती है। सिकल सेल एनीमिया किस कारण होती है दोस्तों? सिकल सेल एनीमिया होती है हीमोग्लोबिन की बीटा श्रृंखला में परिवर्तन के कारण। ओके दोस्तों, ध्यान रखना सिकल सेल एनीमिया का। पूरक जीन का अनुपात होता है नौ अनुपात तीन अनुपात चार, बारह अनुपात तीन अनुपात एक, नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात चार। पूरक जीन का अनुपात होता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, पूरक जीन का अनुपात होता है नौ अनुपात सात। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। मेंडल को मटर में स्टार्च के स्थान पर शर्करा जमा हो जाने से झुर्रीदार बीज प्राप्त हुए, ऐसा किस एंजाइम के कारण हुआ? एमाइलेज के कारण, इनवर्टेज, डाइस्टेज या स्टार्च ब्रांचिंग एंजाइम की अनुपस्थिति के कारण। दोस्तों यह हुआ स्टार्च स्टार्च ब्रांचिंग एंजाइम की अनुपस्थिति के कारण झुर्रीदार बीज प्राप्त हुए दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। जनकों द्वारा युग्मकों का उत्पादन, युग्मनज का निर्माण तथा एफ वन और एफ टू पादपों को निम्नलिखित में से किस चित्र द्वारा समझा जा सकता है? नेट वर्ग, बुलेट वर्ग, पंच वर्ग या पिनेट वर्ग। तो दोस्तों ये पिनेट वर्ग के द्वारा समझा जा सकता है, ध्यान रखना ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। यदि एक डीएनए अणु में एडेनिन की मात्रा तीस प्रतिशत है, जब थाइमिन और गुआनिन और साइटोसिन कितने प्रतिशत होंगे? तो दोस्तों आपको पता ही होगा चारगाफ नियम के अकॉर्डिंग एडेनिन थाइमिन के साथ जुड़ता है और गुआनिन साइटोसिन के साथ जुड़ता है। किस बंध के द्वारा जुड़ता है दोस्तों? हाइड्रोजन बंध के द्वारा जुड़ता है। तो दोस्तों समान मात्रा में जुड़ता है, यानी कि एडेनिन थाइमिन से जुड़ता है ना तो इतनी मात्रा में जुड़ेगा, यानी कि बराबर मात्रा में, और गुआनिन साइटोसिन से बराबर मात्रा में जुड़ेगा। तो दोस्तों आपको दे रखा है कि एडेनिन की मात्रा तीस प्रतिशत है, तो आपको सीधा सिंपल पता चल गया थाइमिन की मात्रा भी तीस प्रतिशत होगी। तो दोनों को मिला कि दोनों की मात्रा होगी साठ परसेंट मिलाकर बची चालीस परसेंट, चालीस परसेंट में ये गुआनिन और साइटोसिन हो जाएंगे। चालीस प्रतिशत में बीस बीस प्रतिशत, क्योंकि चारगाफ नियम के अकॉर्डिंग दोनों बराबर बराबर मात्रा में होंगी, और साठ प्रतिशत में तीस तीस प्रतिशत एडिनिन और थाइमिन की हो गई। तो आप ध्यान रखना एडिनिन की तीस प्रतिशत तो थाइमिन की कितनी होगी? तीस प्रतिशत। तो थाइमिन की कितनी है? तीस प्रतिशत, ऑप्शन डी में दे रखा है। और बची चालीस प्रतिशत में बीस बीस प्रतिशत गुआनिन और साइटोसिन की। बीस बीस कैसे हो गई आपको पता है दोस्तों, तो ग्वानिन की बीस प्रतिशत, साइटोसिन की बीस प्रतिशत, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प अत्यधिक उपयुक्त रूप से हीमोफीलिया को वर्णित करता है? हीमोफीलिया को वर्णित करने वाला कौन सा है दोस्तों? अक्ष सहलग्न अप्रभावी जीन विकार, गुणसूत्रीय विकार, प्रभावी जीन विकार या अप्रभावी जीन विकार। तो दोस्तों हीमोफीलिया को अत्यधिक रूप से वर्णित करने वाला है अक्ष सहलग्न अप्रभावी जीन विकार। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, हीमोफीलिया के संबंध में पूछा जा सकता है। निम्नलिखित में से त्रुटिपूर्ण जोड़ का चयन कीजिए। सट्टन और बोवेरी ने गुणसूत्रीय सिद्धांत दिया था, बिल्कुल सत्य है दोस्तों। गुणसूत्रीय सिद्धांत किसने दिया था? सट्टन और बोवेरी ने। वाल्टर और बोवेरी ने कोशिका विभाजन के दौरान गुणसूत्र के व्यवहार के बारे में बताया था, यह भी सत्य है। कोशिका विभाजन के दौरान गुणसूत्र के व्यवहार का अध्ययन किसने किया था? वाल्टर और बोवेरी ने। चार क्वेश्चन तैयार होंगे दोस्तों, ध्यान रखना। मॉर्गन ने उत्परिवर्तन नहीं दोस्तों, उत्परिवर्तन के बारे में हुगो डिवरीज ने बताया था, यह कथन गलत है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। और हेंकिंग ने बार बॉडीज के बारे में बताया था। चारों ध्यान रखना दोस्तों, उत्परिवर्तन के बारे में हुगो डिवरीज ने, बार बॉडीज के बारे में हेंकिंग ने, और कोशिका विभाजन के दौरान गुणसूत्र के व्यवहार के बारे में वाल्टर और बोवेरी ने और गुणसूत्रीय सिद्धांत सटन और बोवेरी ने दिया था। देखते हैं नेक्स्ट, सहलग्न जीन कहाँ उपस्थित होते हैं? समान गुणसूत्र पर, भिन्न गुणसूत्र पर, विषम जातीय गुणसूत्र पर या जुड़े हुए गुणसूत्र पर? तो दोस्तों सहलग्न जीन उपस्थित होते हैं समान गुणसूत्र पर। देखते हैं नेक्स्ट, दो जीनों के बीच लिंकेज की सामर्थ्य है, उनके बीच की दूरी के आनुपातिक, उनके बीच की दूरी के व्युत्क्रमानुपाती। दोस्तों सीधा सिंपल है, दो जीनों के बीच की दूरी, दो जीनों के बीच लिंकेज की सामर्थ्य निर्भर करती है उनके बीच की दूरी के व्युत्क्रमानुपाती, उनके बीच की दूरी के व्युत्क्रमानुपाती होती है दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट, संलग्नता और पारगमन दोनों है, समान घटना, भिन्न घटना, विपरीत घटना या समरूप घटना। तो दोस्तों संलग्नता और पारगमन है विपरीत घटना। क्या है दोस्तों? संलग्नता और पारगमन है विपरीत घटना, ध्यान रखना, विपरीत घटना। मेंडेलियन द्विसंकर क्रॉस में कितने प्रकार के जीनोटाइप और फिनोटाइप मौजूद होते हैं? तो दोस्तों जीनोटाइप की बात करें तो जीनोटाइप होते हैं नौ और फिनोटाइप होते हैं चार। और फिनोटाइप चार कौन कौन से होते हैं दोस्तों? नौ अनुपात तीन अनुपात तीन अनुपात एक, ये हो गए दोस्तों। और नौ जीनोटाइप कौन कौन से होते हैं अभी आपको बताऊंगा। नौ होते हैं, आप ध्यान रखना, बारह बारह चौबीस बारह बारह एक, ये होते हैं द्विसंकर संकरण में जीनी प्रारूप यानी कि जीनोटाइप होते हैं। और फिनोटाइप, फिनोटाइप होते हैं नौ अनुपात तीन अनुपात तीन एक। ओके दोस्तों, ये होते हैं फिनोटाइप, जबकि ये बारह चौबीस बारह बारह एक, ध्यान रखना क्या होते हैं जीनोटाइप होते हैं बारह चौबीस बारह बारह एक, ये होता है जीनोटाइप। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, डाउन सिंड्रोम निम्न में से किसके कारण होता है? डाउन सिंड्रोम होता है दोस्तों इक्कीसवें गुणसूत्र का त्रिगुण सूत्रता के कारण।
इक्कीसवें गुणसूत्र का त्रिगुण सूत्रता के कारण होता है डाउन सिंड्रोम। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव कोशिका में गुणसूत्र होते हैं। तो दोस्तों मानव कोशिका में गुणसूत्र होते हैं छियालीस जोड़ी, सॉरी दोस्तों छियालीस गुणसूत्र होते हैं, यानी कि तेईस जोड़ी गुणसूत्र होते हैं, जिनमें बाईस जोड़ी समान गुणसूत्र होते हैं, एक जोड़ी लिंग गुणसूत्र होता है, ध्यान रखना। देखते हैं नेक्स्ट, एक जीन एक एंजाइम सिद्धांत किसने दिया था? वाटसन व क्रिक ने, हरगोविंद खुराना ने, बीडल व टेटम ने या मॉर्गन ने? एक जीन एक एंजाइम सिद्धांत दिया था बीडल और टेटम ने। किसने दिया था? बीडल और टेटम ने दिया था दोस्तों। देखते हैं नेक्स्ट, जीनों के बीच की दूरी के मापन के रूप में एक ही गुणसूत्र पर जीन युग्म के बीच पुनर्योगजन की आवृत्ति की व्याख्या किसके द्वारा की गई थी? सटन व बोवेरी, टी एच मॉर्गन, मेंडल या स्ट्रूट वेंट। तो दोस्तों ये की गई थी स्ट्रूट वेंट के द्वारा। किसके द्वारा की गई थी? स्ट्रूट वेंट के द्वारा की गई थी। ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों सारे। वह आनुवंशिक विकार जिसमें एक व्यक्ति में मुख्यतः पुरुष विकास होता है, मादा लक्षण होते हैं और बांझ होता है। तो दोस्तों वो होता है क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम, जिसमें सामान्य गुणसूत्र होते हैं छियालीस, लेकिन इस क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम के अंतर्गत सैंतालीस गुणसूत्र हो जाते हैं। और क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम का डिजीज का एक प्रमुख उदाहरण होता है गाइनोकोमेस्टिया। गाइनोकोमेस्टिया में क्या होता है दोस्तों, पुरुष में महिला के समान लक्षण हो जाते हैं, यानी कि वक्ष स्थल का विकास होने लगता है, मानसिक विकास कम होता है, बांझपन आता है आदि लक्षण देखने को मिलते हैं दोस्तों। क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम ध्यान रखना। देखते हैं next question, Klinefelter syndrome disease का उदाहरण है गाइनोकोमेस्टिया, और क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम में पुरुष में मादा के समान लक्षण आ जाते हैं। निम्नलिखित अभिलक्षणों में से कौन से मनुष्य में रुधिर वर्गों की वंशागति को दर्शाते हैं? कौन कौन से हैं दोस्तों रुधिर वर्गों की वंशागति को दर्शाने वाले लक्षण कौन कौन से हैं? एक तो है प्रभाविता, एक है सहप्रभाविता और एक है बहु एलील, यानी कि ए और बी सी, ये ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। प्रभाविता, सहप्रभाविता और बहु एलील, इस ये तीनों रुधिर वर्गों की वंशागति को दर्शाने वाले हैं मनुष्य। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, युग्मकों की शुद्धता का नियम। युग्मकों की शुद्धता का नियम किसे कहा जाता है दोस्तों? पृथक्करण के नियम को कहा जाता है युग्मकों की शुद्धता का नियम। ये भी पूछा गया है परीक्षा में, अब ध्यान रखना। आज के लिए इतना ही दोस्तों। कमेंट सेक्शन में जरूर बताना और अपने दोस्तों के साथ भी इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, लाइक जरूर करना दोस्तों। और बायोलॉजी से रिलेटेड, साइंस से रिलेटेड, जीके से रिलेटेड महत्वपूर्ण प्रश्न और ट्रिक्स के लिए BRD SCIENCE पर जरूर विजिट करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना। यदि सब्सक्राइब कर लिया है आपने तो बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना, क्योंकि दोस्तों कि मैं साइंस और जीके की महत्वपूर्ण श्रृंखला, प्रश्नोत्तरी, ट्रिक्स लाता रहता हूं, जिसकी नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। ओके दोस्तों, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।